हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel J L Jharkhand live में। दोस्तों हम लोग यहाँ पर आज इस वीडियो में देखने वाले हैं, समझने वाले हैं पद्मश्री PROFESSOR DIGAMBER HANSDA के बारे में। तो उनका हाल ही में निधन हो गया है और वे काफ़ी प्रसिद्ध व्यक्ति थे, काफ़ी चर्चित व्यक्ति थे और उन्होंने क्या-क्या कार्य किए हैं, क्या उपलब्धि प्राप्त किए हैं, उनकी कौन-कौन सी प्रमुख पुस्तकें हैं जो कि काफ़ी फेमस रही हैं, तो उनके बारे में हम लोग यहाँ पर सारी डिटेल्स में देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो अगर आप JHARKHAND LIVE चैनल में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स आएगा, वीडियो आएगी, नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और चलिए हम लोग यहाँ पर एक एक करके इनके बारे में यहाँ पर महत्वपूर्ण फैक्ट्स यहाँ पर देखते हैं। तो इनकी जो कुछ प्रमुख उपलब्धियां रही हैं, सबसे पहले वो यहाँ पर देख लीजिए हाईलाइट्स के तौर पर। तो भारतीय संविधान का संथाली भाषा के OLCHIKI लिपि में अनुवाद करने वाले पद्मश्री PROFESSOR DIGAMBER HANSDA का निधन हो गया है। तो भारतीय संविधान का संथाली भाषा के OLCHIKI लिपि में इन्होंने अनुवाद किया था, ठीक है। तो ये काफ़ी बड़ी उपलब्धि इनकी ये रही है। पिछले कुछ दिनों से वे बीमार रह, चल रहे थे और उनका इक्यासी वर्ष में उनका निधन हो गया है। संताली भाषा और साहित्य में उल्लेखनीय योगदान के लिए PROFESSOR DIGAMBER HANSDA को दो वर्ष 2018 में पद्मश्री पुरस्कार दिया गया था। तो याद रखिएगा ये काफ़ी महत्वपूर्ण है यहाँ पर आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि उनको पद्मश्री पुरस्कार किस वर्ष दिया गया था, तो वर्ष 2018 में दिया गया था। और दूसरा जो प्रमुख बात है वो याद रखिएगा कि उन्होंने भारतीय संविधान का संथाली भाषा के OLCHIKI लिपि में अनुवाद यहाँ पर उन्होंने किया था, ठीक है। तो अब चलिए हम लोग यहाँ पर इनके बारे में सारे डिटेल्स यहाँ पर फैक्ट्स यहाँ पर देख लेते हैं। तो उनकी ये तस्वीरें हैं जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और चलिए हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं कि वे कहाँ से बिलोंग करते थे, उनका जन्म कब हुआ, सारे फैक्ट्स हम लोग यहाँ पर देखते हैं। तो भारतीय संविधान का संथाली भाषा के OLCHIKI लिपि में अनुवाद करने वाले पद्मश्री PROFESSOR DIGAMBER HANSDA का गुरुवार को निधन हो गया। इक्यासी इक्यासी वर्षीय प्रोफेसर हांसदा पिछले कुछ दिनों से बीमार चल रहे थे। जमशेदपुर के करनडीह स्थित लाल बहादुर शास्त्री मेमोरियल कॉलेज के पूर्व प्राचार्य PROFESSOR DIGAMBER HANSDA को संताली भाषा और साहित्य में उल्लेखनीय योगदान के लिए 2018 में पद्मश्री पुरस्कार मिला था। तो याद रखिएगा यहाँ पर लाल बहादुर शास्त्री मेमोरियल कॉलेज के वे प्राचार्य रहे थे, पूर्व प्राचार्य रहे थे और प्रोफेसर भी रहे थे। तो और उनको यहाँ पर संथाली भाषा और साहित्य में उल्लेखनीय योगदान के लिए दो वर्ष 2018 में उन्हें पद्मश्री पुरस्कार दिया गया था, ठीक है। PROFESSOR DIGAMBER HANSDA का जन्म जमशेदपुर के समीप गांव दोवापानी में हुआ था।
ठीक है, उनका जो परिवार था वो एक आदिवासी समाज से बिलोंग करते थे और वे एक कृषक परिवार में हुआ था। उनके परिवार जो थे वो एक किसान थे। फिलहाल वे सारजोम टोला करंडी जमशेदपुर में निवास कर रहे थे। तो यहाँ पर देख लीजिए 2018 की ये तस्वीरें हैं जब उन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया जा रहा था राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के द्वारा। चलिए हम लोग यहाँ पर और भी उनके बारे में महत्वपूर्ण फैक्ट्स यहाँ पर देख लेते हैं। तो उनकी प्राथमिक शिक्षा जो हुई थी वो राजदोहा मिडिल स्कूल से हुई थी, जबकि उन्होंने उन्नीस में रांची यूनिवर्सिटी से राजनीति विज्ञान में स्नातक और 1965 में एमए किया। ठीक है, कहाँ से? रांची यूनिवर्सिटी से राजनीतिक विज्ञान में उन्होंने स्नातक किया और 1965 में एमए किया। उसके बाद टिस्को, ठीक है, टिस्को जो कि टाटा की एक कंपनी है, तो यहाँ पर आदिवासी वेलफेयर सोसाइटी से जुड़ गए। ठीक है, Digamber Hansda ने आदिवासियों के सामाजिक एवं आर्थिक उत्थान के लिए पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में भी काम किया। प्रोफेसर हांसदा संथाल साहित्य अकादमी के संस्थापक सदस्य भी रहे हैं। ठीक है, उसके बाद ऑल इंडिया संथाली फिल्म एसोसिएशन द्वारा PROFESSOR DIGAMBER HANSDA को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी प्रदान किया गया है। ठीक है, तो याद रखिएगा यहाँ पर कि all India Santhali film association द्वारा उन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी प्रदान किया गया था। वर्ष 2009 में निखिल भारत बंग साहित्य सम्मेलन ने उन्हें स्मारक सम्मान से सम्मानित किया गया। वहीं भारतीय दलित साहित्य अकादमी नई दिल्ली द्वारा उन्हें डॉक्टर अंबेडकर फेलोशिप प्रदान भी किया जा चुका है। ठीक है, तो ये सारे जो है अवार्ड्स उन्हें दिए गए हैं और ये सारे अवार्ड्स आप यहाँ पर याद रख सकते हैं, अंडरलाइन कर सकते हैं। वे केंद्र सरकार के ट्राइबल अनुसंधान संस्थान एवं साहित्य अकादमी के सदस्य भी रहे और उन्होंने सिलेबस की कई पुस्तकों का देवनागरी से संथाली में अनुवाद किया। ठीक है, तो बहुत सारी ऐसी पुस्तकों का उन्होंने अनुवाद किया जो कि देवनागरी से, हिंदी से संथाली भाषा में उन्होंने अनुवाद किया। इसके अलावा उन्होंने इंटरमीडिएट, स्नातक और स्नातकोत्तर के लिए संथाली भाषा का कोर्स संग्रहित किया। ठीक है, तो आज जो पढ़ाई होती है संथाली भाषा में उनका काफ़ी अहम योगदान है। इंटरमीडिएट में, इंटर में जो होती है, स्नातक ग्रेजुएशन में जो होती है और पीजी में होती है, तो उनकी जो भाषा है संथाली भाषा का कोर्स है, उन्होंने ही जो है वो उसका स्ट्रक्चर रूप तैयार किया है, उनमें संथाली भाषा में अनुवाद किया है, लिखा है पुस्तक। उन्होंने भारतीय संविधान का संथाली भाषा की OLCHIKI LIPI में अनुवाद करने के साथ ही कई पुस्तकें भी लिखी हैं। तो उनकी सबसे बड़ी जो उपलब्धि रही है वो यहाँ पर देख लीजिए कि भारतीय संविधान का संथाली भाषा की OLCHIKI LIPI में अनुवाद करने के, के दौरान जो है वो उन्होंने और भी कई पुस्तकें लिखी हैं। शिक्षाविद, साहित्यकार, समाजसेवी होने के साथ साथ वे बेहद नेक दिल के इंसान भी थे। PROFESSOR HANSDA ने आदिवासी भाषा साहित्य के क्षेत्र में झारखंड की अलग पहचान दिलाई है।
उनकी जो प्रमुख रचना थी, कृतियाँ थी, वो देख लीजिए यहाँ पर, याद रखिएगा ये काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये काफ़ी लोकप्रिय रही हैं। तो देख लीजिए कौन कौन सी कृतियाँ हैं, पुस्तकें हैं। तो सरना गद्य पद्य संग्रह एक ये है, दूसरा जो है वो संथाली लोक कथा संग्रह, तीसरा जो है वो भारोतेर लौकिक देव देवी, चौथा जो है यहाँ पर गंगमाला है और संथालों का गोत्र काफ़ी लोकप्रिय रही है। ठीक है, तो ये सारे जो लोक कृतियाँ हैं उनके यहाँ पर उनकी कृतियाँ हैं, लिखी गई हैं पुस्तकें, वो काफ़ी चर्चित रही हैं। इसके अलावा उनके पास किताबों और शोध का खासा संग्रह भी रहा है। तो आ, उनका हाल ही में यहाँ पर निधन हो गया है और वे आदिवासी समाज के लिए बहुत ही बेहतरीन कार्य करके गए हैं, खास करके वे संथाल समाज के लिए, जो कि किताब लिखने की बात हो और उनके जो अन्य जो सब्जेक्ट हैं, जो इंटरमीडिएट में पढ़ते हैं, स्नातक में पढ़ते हैं, पीजी में पढ़ते हैं, जो कोर्स तैयार किया गया है वे उन्हीं के द्वारा तैयार किया गया है। ठीक है, वर्ष 2018 में उन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया था। तो ये सारी बातें आप यहाँ पर याद रखिएगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। उनकी और भी बातें थीं कि वो जो उनका मानना था कि विकासशील बनने के फिराक में आदिवासी समुदाय जो है वो जीवन शैली उनका बदल गया है, संस्कृति में गुणात्मक परिवर्तन नहीं हुआ है, पूजा पाठ, शादी ब्याह, श्राद्ध कर्म कार्य जो होते हैं आदि कार्यों में बदलाव नहीं आया है, खान पान में माड़ भात की परंपरा भी जो है वो खत्म हो रही है, ऐसा उनका मानना था। आदिवासी जनजाति भाषाओं में मिलावट चरम पर है, काफ़ी आविष्कार हो रहे हैं, लेकिन शुद्ध जनजाति भाषाओं की आम बोलचाल और लेखन कार्य में मिलावट जो है वो दुर्भाग्यपूर्ण है, ऐसा उनका मानना था। इस जो है यहाँ पर जो मिलावट हो रही थी उनके बारे में वे काफ़ी जो है वो चिंतित थे कि जो आदिवासी समाज का रहन सहन है, खान पान खान पान है और जो संस्कृति है वो जो है अन्य धर्मों में मिलावट हो रही है और आदिवासी जो है इसे भूल रहे हैं, ऐसा वो उनका कहना था। ठीक है, और उनका कहना था कि आदिवासी संस्कृति का जो है विकास और संरक्षण होना है। झारखंड राज्य का जो अलग निर्माण हुआ था तो उनका कहना था कि जो राज्य का निर्माण हुआ है वो आदिवासियों के संस्कृति और खान पान, रहन सहन और उनका संरक्षण और विकास के लिए राज्य जो है वो अलग हुआ है, लेकिन इसका उद्देश्य अभी तक पूरा नहीं हो सका है। तो ये सारे बातें जो थी वो काफ़ी चिंतित थे यहाँ पर झारखंड राज्य के जो आदिवासी समाज से आ, समाज के लिए जो कार्य करते थे और उनकी भलाई के लिए वे हमेशा प्रगतिशील सोच रखते थे। तो दोस्तों ये थी यहाँ पर PROFESSOR DIGAMBER HANSDA के बारे में महत्वपूर्ण फैक्ट्स और इनकी काफ़ी जो रचनाएं हैं वो याद रखिएगा और इन्हें अवार्ड कब दिया गया है वो याद रखिएगा, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ इसमें सारी जानकारी जो आपको मिल गई होगी। अगर वीडियो पसंद आई आपको जरूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आप लोग अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए ताकि अन्य लोग भी यहाँ पर जुड़ सके और सारी जानकारी महत्वपूर्ण फैक्ट्स यहाँ पर देख सके PROFESSOR DIGAMBER HANSDA के बारे में।